अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? हम सब भी अल्लाह के शुक्र से बिल्कुल ठीक है। तो आज मैं ना dalcha banane वाली हूँ, तो उसके लिए मैंने चने की दाल को दो घंटे पहले भिगो दिया था और ये थोड़ी सी तुअर की दाल है और मूंग मसूर की दाल है। तो टोटल हमारे पास चार किस्म की दालें हो गई हैं। आप चाहें तो है ना एक दो किस्म की दाल से भी बना सकते हैं, तब भी बहुत ही मज़े का बनेगा। इन सारी दालों को हम धो के और अच्छे से कुकर में चढ़ा देंगे और बस थोड़ी सी है ना हम पिसी हल्दी डालेंगे और नमक डाल के इसको उबाल के अलग निकाल लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से है ना मैं बड़े ही मज़ों की ये दाल गोश्त बनाने वाली हूँ, बहुत ही अलग तरीके से और बहुत ही मज़े का बना था, बहुत ही ज़्यादा मज़े का बना था। आप लोग एक बार इस तरीके से बना कर देखिएगा और मेरी वीडियो अगर अच्छी लगे तो आगे लाइक भी ज़रूर करिएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए है ना मैंने इसमें वो डाली है पिसी में हल्दी थोड़ी सी डाली है, ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि अभी हम गोश्त में भी डालेंगे। अब वो उबल गई थी तो मैंने उसको अलग निकाल के रख ली और उसी कुकर को मैंने धो लिया है। अब इस पर मैंने तेल डाल दिया है डेढ़ चम्मच, और तेल अभी मैंने कम थोड़ा इसलिए डाला है, बाद में हम ऊपर से भी बघारेंगे तो उसमें भी तेल जाएगा, ठीक है। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो हम दो दालचीनी के टुकड़े और दो चार दाने काली मिर्चों के डाल देंगे और है ना एक काली वाली बड़ी इलायची डाल दूँगी मैं और दो से तीन तेज़ पत्ते डाल दूँगी। ये जैसे ही है ना तेल में अपना फ्लेवर छोड़ेंगे तो फिर हम इसमें प्याज डाल देंगे और प्याज़ों को थोड़ा सा कलर चेंज करना है हमें, ठीक है। थोड़ी सी देर फ्राई करना है, ज़्यादा एकदम ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है। जैसे ज़्यादा प्याज कलर चेंज कर लेते हैं तो सालन का कलर फिर अच्छा नहीं आता है, ठीक है। इतनी ही हमें ब्राउन करनी है, ज़्यादा लाइट ज़्यादा मतलब डार्क नहीं करनी है। अब इसमें हम गोश्त को डाल देंगे और ये गोश्त बड़े का है और इसको है ना आप चाहें तो बकरे के गोश्त में भी इसी तरीके से पका सकते हैं। अब इसमें मैंने ना गोश्त को डालने के बाद ये है ना मिक्सर के छोटे वाले जार में अदरक लहसुन और तीन हरी मिर्चें उनको पीस लिया था बिना पानी डाले। अब हम उसका पेस्ट भी इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा मिक्सर के जार में लगा हुआ है तो उसमें थोड़ा सा पानी डाल के और फिर हम उसे भी डाल देंगे और थोड़ा सा हम है ना गोश्त के साथ इसको मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा इसको फ्राई कर लेंगे। इस तरह से अदरक लहसुन बाद में डालते हैं ना तो उसमें ना कड़वाहटपन भी नहीं आती है और फ्लेवर बहुत अच्छे से निकल के आता है अदरक लहसुन का। अदरक लहसुन अगर शुरू में डाल दो तो थोड़ा फ्लेवर वो हो जाता है चेंज। यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी हम गोश्त में भी डालेंगे क्योंकि दाल में भी हमने डाली और पिसी मिर्चें भी यहाँ पर मैं कम यूज़ कर रही हूँ क्योंकि बाद में हम बघारेंगे तो उसमें डालेंगे और नमक डाल देंगे और पिसा है ना धनिया डाल देंगे और ये सारी चीज़ें डाल के अब हम गोश्त को अच्छे से भूनेंगे। और जब भून भूनने पे तो वैसे ही हो गया है वो फ्राई तो मैंने पहले ही कर लिया है उसको। अब हम इसमें टमाटर भी डाल देंगे काट के और बिल्कुल हल्का सा पानी डाल के इसको सीटी लगा के दो सीटियाँ लगा लेंगे हम। दो सीटियों में हमारा गोश्त अच्छे से गल जाता है, प्रेशर में रहने देते हैं ना तो गल जाता है वो। बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल लेंगे मैं क्योंकि टमाटर भी पानी छोड़ेंगे अपना, फिर वो ज़्यादा पानी हो जाता है तो फिर भुनाई करने में दिक्कत होती है और देर भी होती है। फिर ज़्यादा पानी होता है भुनाई करते करते में गोश्त गल जाता है और बिल्कुल हलवा हो जाता है।
इतनी ये देखिए हमने ना सीटी लगा दी थी, टमाटर भी पूरे अच्छे से मिक्स हो गए। अब हम इसमें ना वो डाल देंगे लौकी। तो लौकियों के पीस में ना थोड़े बड़े बड़े काटें, थोड़े अच्छे लगते हैं खाने में आते हैं तो। लौकी को डाल के भी हम थोड़ी सी देर भून लेंगे। ये बहुत ही मज़े का बना था ये वाला दाल गोश्त। रोटी से भी खा सकते हैं, दाल उससे चावलों से भी खा सकते हैं, क्योंकि इसमें दाल भी रहेगी और ये थोड़ा शोरबे वाला बनता है। देखिए लौकी भी थोड़ी सी अच्छे से गल गई। अब हम थोड़ा सा पिसा गरम मसाला डाल देंगे जो हमारा घर का पिसा हुआ है और मिक्स कर देंगे। और जो हमने दाल उबाल के रखी थी अब हम उसको भी डाल देंगे इसमें। और अब फिर सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। और अगर पानी वगैरह की ज़रूरत पड़ेगी तो हम थोड़ा सा और डाल देंगे। और इसको 10 से 15 मिनट हम पका लेंगे ताकि सारे चीज़ें एक साथ मिक्स हो जाएँ। ये इमली का पानी है जो मैंने छान के डाला है, इमलियों को भिगो दिया था, फिर अच्छे से हाथ से मसल के उसका पानी निकाल के छान के डाला है। खट्टापन थोड़ा इसमें अच्छा लगता है, मतलब इसमें ये इमली का पानी तो ज़रूर ही जाएगा। अब हम 10-15 मिनट इसको पका लेंगे ताकि पूरी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं और अच्छे से पूरा एक दूसरे में फ्लेवर आ जाए। यहाँ पर अब हम इसके ऊपर का तड़का बना रहे हैं, तो इसमें मैंने है ना ज़ीरा डाला है और कड़ी पत्ता और थोड़ी सी हम पिसी मिर्चें डाल देंगे। तो इससे क्या होता है, सालन का कलर भी अच्छा आता है और फ्लेवर भी अच्छा आ जाता है। ये देखिए, और चूल्हा पहले बंद करना है, थोड़ा सा है ना तेल का है ना पावर थोड़ा कम हो जाए तब मिर्ची डालना है, वरना पूरी मिर्चियाँ काली हो जाएंगी। तेल का मतलब गैस हमने थोड़ी बंद कर दी थी तेल गरम करने के बाद। ये देखिए एक कटोरे में हमने है ना वो निकाल लिया है और ऊपर से हरा धनिया डाल दिया, दाल गोश्त निकाल लिया है और थोड़ा हमने कुकर में ही रहने दिया। अब हम लोग खाना खाने के लिए निकाला है क्योंकि हम लोग अब खाना खाने के लिए बैठेंगे। और ये बहुत ही मज़े का बना था, आप लोग एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा। और अगर है ना एक बार आप लोग घर में बनाएंगे, अगर आप लोगों को अच्छा लगेगा तो है ना मुझे शेयर ज़रूर करिएगा कि कैसा बना आप लोगों से। ये तो बहुत ही मज़े का बनेगा, मेरे तरीके से अगर आप बनाएंगे तो बहुत ही मज़े का बनेगा। ये देखिए मेरी आज की वीडियो यहीं तक थी। अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और आगे शेयर भी करना। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।